सम्मिट शिखर वंदू जिनिवीस अश्टापद वंदू चौबीस सम्मिट शिखर जी तिर्थ में 20 तिर्थंकर विराजमान है अश्टापद तिर्थ में 24 तिर्थंकर विराजमान है उन्हें हम वंदन करते हैं ये पंक्ती तो हम अच्छी तरह से जानते है सम्मेच शिकरजी तिर्थ के तो दर्शन अनेक आत्माओं ने किये है किन्तु अनादी काल से और ना जाने कितने ही शतापदियों से लोगों को एक उत्सुपता है कि अश्टापत तिर्थ कहा है कहा विलुप्त हुआ और क्यों विलुप्त हुआ और सबसे बड़ा प्रश्ण ये है कि किसी को यदि अश्टापत्तिर्थ के दर्शन करने हैं तो कहा जाना होगा जानने के लिए बने रहिए इस वीडियो के अंत तक ये प्रस्तुती शेर करना न भूले और भविश्य के अपडेट्स के लिए चैनल सब्सक्राइब कर दीजे हमारे सामने जो अलग-लग थियरीज आई है उसके हिसाब से मध्य एशिया और पंजाब में जैन धर्म पुस्तक में लिखी हुई जानकारी हम आपसे शेर करना चाते हैं ऐसा कहा जाता है कि शिवजी का कैलाश परवत और आदिनाद भगवान का अश्टापत्तिर्थ एक ही स्तान है क्योंकि प्राचीन जैन गरंथों में अश्टापत्तिर्थ को कैलाश के नाम से भी बताया गया है मुनीश्री जैन्त विजेजी ने पूर्व भारतनी जैन तिर्थ भूमियो नाम के गुजराती गरंथ के अंदर इसका विशलेशन बखू भी किया है जैन गरंथों में अश्टापत्तिर्थ को आयोध्या की उत्तर दिशा में बताया गया है अब एक परवत की खोच करने वाली पार्टी ने पता लगया कि यह परवत हिमालय के बीच शिखरमाला में यानि माउंटेन रेंजिस में स्थित है उत्तर भारत के अल्मोडा नाम के शहर से लगभग 200 मील दूर तिबत जिसको आज हम तिबेट के नाम से जानते है वह प्रदेश है भारत की सीमा इस परवत से लगभग 40 से 45 मील पर है अब हम जिस अश्टापत्तिर्थ की बात करने वाले है उससे मिलने वाला जो परवत है जिसे हम अजियूम कर रहे है कि वह अश्टापतिर्थ हो सकता है या होना चाहिए यह प्राकृतिक परवत नहीं है, बलकि किसी ने तराश कर बनाया हुआ परवत ऐसा दिखाई देता है, ऐसा उसे देखने से मालुम होता है, प्राकृतिक परवत उत्राव और चड़ाव की धलानों वाला होता है, जिनमें पुदरती लहरे आदी होती है, किन्तु हम जिस जाशा गया है वह हर तरफ से एक समान दिखता है इसके चारो और खाई है परवत के नीचे की तरफ चारो और की गोलाई में चौरस है यानि स्कोयर जैसा है और सबसे उपर का भाग गोल है इस परवत की छोटी नीचे के भाग से लगबग 4,000 से 5,000 फीट उची है समुद्र त जल से इसकी उचाई 23,000 फीट की है इस परवत की बनावट से ऐसा लगता है कि जैसे समवसरण की रचना हुई हो और चारो और खाई में 2400 घंटे रूई की तरह बर्फ गिरते रहता है परवत चारो तरफ से बर्फ से ढखा हुआ है पहाडों पर चलने वाले लोग इसके न पर के बीचों बीच का प्रदेश कलश के समान बर्फ में ढखा हुआ एक छोटी सी पहाडी जैसा दिखता है और अधिक उचाई पर सुनारी चमक सी दिखाई देती है इसकी परिक्रमा यानि सकंफरेंस का घेरा लगभग 40 मील का है इस परवत को कैलाश या शंकरजी का स्थ स्थान भी कहते है तीबेटी लोग इसे कांगरिंग पोच यानि की गुद्ध का निर्वान स्थान भी कहते है इस परवत की दक्षिन दिशा में सोना व उत्तर दिशा में चांदी की खाने है गरम पानी के जरने भी काफी है अलमोडा से यहाँ पैदल चलना पड़ता है पह उन्हों ने अपनी पुस्तक कैलाश और मान सरोवर के दस्वे पेज पर इसका महत्मय लिखा है उसमें अश्टापद यानि कैलाश का फोटो भी साथ में दिया गया है अश्टापद परवत टिबेट की पहाडियों परस्तित है भगवान श्री रिशबदेव की यानि आदि वर्तमान 24 के तिर्थंकरों को हर एक तिर्थंकर के देहमान और रंग के अनुसार 24 प्रतिमाय भरवाई थी और प्रतिष्टित की थी भरत महराजा ने खुद की मुद्रिका यानि अंगूटी में से एक प्रतिमा बनवाई थी और यही प्रतिमा आज कुलपाक जी में यानि बहँ मानिक पत्थर में से बनी हुई है और वो मानिक दूसरा कोई नहीं बलकि भरत चक्रवर्ती की अंगूटी का है यानि यदि हमें अश्टापत तिर्थ की स्पर्षना करनी हो तो उसका अंश आज भी कुलपाक जी में बिराजवान है इसे लिए यदि हमें अश्टापत को स्पर्श करना है आदिनाद भगवान को स्पर्श करना है तो हम कुलपाक जी में यह प्रतिमा जी की पूजा करके स्पर्श कर सकते हैं यहां से हमें आदिनाद भगवान की निर्वान भूमी का स्पर्श साक्षात प्राप्त होगा और उस समय की प्रतिमा का भी स्पर्श हो अगले भाग में हम देखेंगे पुलपाक जी का इतिहास देखने के लिए आपको जैन मेडिया यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन प्रेस करना होगा आप हमें फेस्बुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं परमात्मा के आगया विरुद कुछ भी कहा हो तुमें चामे दुखड़ं जै जिन्शासन जै महादीर